नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल। साथियों, भारत के लिहाज से अगर हम बात करें, भारतीय अर्थव्यवस्था के लिहाज से बात करें, भारतीय लोगों के लिहाज से बात करें, तो बताया गया एक रिपोर्ट के आधार पर कि आने वाला तीन साल जो है वह भारत के लिए आर्थिक गतिविधियों के आधार पर बेहद खुशखबरी वाला साल होने वाला है। Goldman Sachs ने एक रिपोर्ट दरअसल जारी किया है। Goldman Sachs ने दरअसल एक रिपोर्ट जारी किया है, उसके आधार पर यह बातें की जा रही है। उस रिपोर्ट की हम विस्तृत चर्चा करने वाले हैं। देखिए, वर्ष 2027 तक भारत में 100 मिलियन लोग संपन्न वर्ग में शामिल हो जाएंगे, इस रिपोर्ट के आधार पर कहा गया और 100 मिलियन लोग की बातें की गई है और 2027 जो है इसका डेडलाइन रखा गया है, यानी कि बहुत लंबा समय भी नहीं है, दो तीन साल की, तीन साल की बातें हैं। तो आप समझ लीजिए कि इस रिपोर्ट में क्या-क्या बातें किया गया होगा। प्रति व्यक्ति आय को भी लेकर के हम चर्चा कर लेंगे, गरीबी रेखा की अगर बात की गई है तो इसको भी हम देख लेंगे, आय की असमानता की बातों पर हम चर्चा करेंगे और किस आधार पर यह रिपोर्ट तैयार किया गया है, इन सब चीजों पर हम विस्तृत चर्चा करने वाले हैं। तो पूरे लेक्चर में आप बने रहिए, क्योंकि यह लेक्चर जो है आपको बीच-बीच में एहसास कराने वाला होगा कि आप भी जो है संपन्न वर्ग में शामिल हो जाएंगे। संपन्न वर्ग में शामिल होने का तात्पर्य यहाँ है कि आप जो है, ये नहीं है कि सिर्फ गरीबी रेखा से बाहर हो जाएंगे, मतलब अच्छी खासी आपके पास जो है संसाधन उपलब्ध हो जाएंगे। कहने का मतलब अमीर आदमी बन जाएंगे, पैसा ही पैसा होगा। तो इसीलिए दुनिया भर के जो आप देखेंगे आज के जो ये अखबार हैं उसमें इस रिपोर्ट की काफ़ी चर्चा की गई है। क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था में थोड़ा भी परिवर्तन होता है तो पूरी दुनिया की नज़र जो है भारतीय अर्थव्यवस्था पर बनी हुई रहती है। अब यहाँ पर इस रिपोर्ट के प्रमुख बिंदु के आधार पर अगर देखेंगे तो रिपोर्ट का नाम सबसे पहले समझ लीजिए। रिपोर्ट का नाम रखा गया है द राइज ऑफ एफ्लुएंट इंडिया। तो इसको रिपोर्ट का नाम भी आपको पता होना चाहिए। इसके आधार पर कुछ प्रमुख बातें की गई है, उसको देख लेंगे। उससे पहले जो Goldman Sachs है इसके बारे में सबसे पहले समझ लेते हैं कि यह संस्था जो है एक वैश्विक वित्तीय संस्थान है। वैश्विक वित्तीय संस्थान कहने का तात्पर्य है कि यह वर्ल्ड वाइड जो है नजर रखता है। यह संस्था वित्त से संबंधित जो कारोबार होता है, पूरी दुनिया की जो सरकारें कर रही होती है उस पर यह नजर रखता है। कुछ आधार ये तय करता है कि इन इन आधारों पर हम नजर रखेंगे, उससे डेटा कलेक्शन करेंगे, डेटा एनालिसिस करके फिर हम रिपोर्ट प्रकाशित करेंगे। ठीक है, अब यहां पर समझ लीजिए यह वित्तीय सेवाओं की एक लंबी श्रृंखला का आधार लेता है। उसमें जैसे कि ये निगम को देखता है, उसके बाद वित्तीय संस्थान को देखता है। वित्तीय संस्थान कहने का क्या तात्पर्य है? किसी देश में वित्तीय संस्थान अगर भारत के संदर्भ में देखें, जैसे कि आरबीआई हो गया, जितने भी बैंकिंग सेक्टर्स हो गया, ये हो गया। वैश्विक लेवल पर अगर आप देखेंगे तो वर्ल्ड बैंक हो गया, आईएमएफ हो गया, एशियाई बैंक हो गया। तो ये वित्तीय संस्थान की कार्यप्रणाली पर भी नजर रखता है, उसकी निगरानी करता है। उसके बाद सरकारें, सरकारें कहने का तात्पर्य यहाँ है दुनिया भर की जो सरकारें हैं उसकी जो पॉलिसी मेकिंग हो रही है, किस तरह की आर्थिक गतिविधियां सरकार के द्वारा चलाई जा रही है, सरकार स्थिर है या नहीं, क्योंकि अर्थव्यवस्था में आप इस बात को मान के चलिए कि इस बात की बेहद बड़ी भूमिका होती है कि वहां किसी देश में राजनीतिक स्थिरता कितनी अधिक है, ठीक है। तो सरकारों पर और व्यक्ति पर भी यह नजर रखता है। यहाँ व्यक्ति कहने का तात्पर्य है, जैसे ही व्यक्ति पर नजर रखेगा तो फिर हमें पर कैपिटा इनकम की चर्चा करनी पड़ेगी, हम वहां आएंगे। इसकी जो स्थापना है वर्ष अठारह सौ उनहत्तर में की गई थी और मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क कहने का तात्पर्य हो गया यूएसए की बात की गई है। चलिए अब इस रिपोर्ट के अनुसार कुछ मुख्य बातें की गई है और इस रिपोर्ट की जब हम चर्चा करेंगे तो हम भारत के संदर्भ में लेकर के चर्चा करेंगे। देखिए, कहा गया कि भारत में वर्ष दो हज़ार सत्ताईस तक सौ मिलियन लोग संपन्न वर्ग में शामिल होंगे, यानी कि अमीर आदमी बनने वाले हैं, बहुत अमीर आदमी बनने वाले हैं। और यहां पर प्रति व्यक्ति आय की चर्चा की गई है। अब यहां पर कहा गया है कि इनकी प्रति व्यक्ति आय जो है प्रति वर्ष दस हजार डॉलर से अधिक होगी। किनकी? ये जो 100 मिलियन लोग अमीर बनने वाले हैं दो हज़ार सत्ताईस तक, ठीक है, हो सकता है उसमें आपका भी नाम शामिल हो जाए। तो यहां पर प्रति व्यक्ति आय जो है दस हजार डॉलर होगा। तो प्रति व्यक्ति आय क्या होता है सबसे पहले समझ लीजिए, आपने economy में इसे पढ़ा भी होगा। तो प्रति व्यक्ति आय कहने का तात्पर्य हो गया कि किसी भी देश की जो कुल आमदनी होती है, यानी कि कुल आय हो गया यहां पर, ठीक है। अब देश में आप क्षेत्र भी शामिल कर सकते हैं, किसी क्षेत्र के की जो कुल आय है, किसी भौगोलिक सीमा की कुल आय है, या हम भारत के संदर्भ में देख रहे हैं तो भारत की मान लेते हैं जो भी कुल आय हो जाएगा, और फिर भारत की जो कुल जनसंख्या हो जाएगी, जो पॉपुलेशन है, इस दोनों को डिवाइड कर दीजिए तो ये पर कैपिटा इनकम इससे निकल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर यह कहा गया है कि प्रति व्यक्ति आय जो है प्रति वर्ष दस हजार डॉलर से अधिक हो जाएगा। इसने कुछ आधार लिए हैं। अब ये कहेंगे ना कि आप अगर कहेंगे कि दो हज़ार सत्ताईस तक सौ मिलियन लोग जो है अमीर बनने वाले हैं, तो आप तो पूछेंगे ना भाई किस आधार पर आप ये बात कर रहे हैं, है ना, बिना सर पैर की बातें तो नहीं है। तो इसने कुछ आधार जुटाए हैं और मैंने कहा उन्हीं आधारों के बेस मानते हुए इसने डेटा कलेक्शन कर लिया है, फिर एनालिसिस करते हुए रिपोर्ट प्रकाशित किया गया। आधार क्या है? टैक्स फाइलिंग डेटा, कितने लोग टैक्स जमा कर रहे हैं उसके आधार पर बैंक डिपॉजिट भी ये शामिल किया है, credit card और ब्रॉडबैंड कनेक्शन का जो डेटा है, इन सब चीजों को आधार बनाया गया है। इसने कहा कि उपभोक्ताओं की संख्या जो है वर्ष 2019 से 23 में 12% के दर से इसमें बढ़ोतरी हो रही है कंज्यूमर में। यह भी अच्छी बात है, किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए यह बेहद अच्छी बातें मानी जाती है। अब यहां पर समझिए, भारत की 4% कार्यशील जनसंख्या जो है उसकी प्रति व्यक्ति आय दस हजार डॉलर होने वाली है। अब यहां पर दो तीन बातें, ये जितनी बातें हैं वह रिपोर्ट के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। अब यहां पर कहा गया कार्यशील जनसंख्या, कार्यशील जनसंख्या का तात्पर्य क्या है? वह जनसंख्या जो 15 से उनसठ साल के एज ग्रुप का हो, ठीक है।
यानी कि कोई व्यक्ति जो है वह पंद्रह साल का हो गया है और उनसठ साल तक उसका उम्र होता है, तो इसको मानते हैं हम वर्किंग एज कैटेगरी। ठीक है, तो इसकी जनसंख्या, इसके जो आय की बात की गई है वह कहा गया है कि दस हजार डॉलर हो जाएगा। रिटेल निवेशकों की बढ़ोतरी जो है वह देखी गई है और इसके आधार पर कहा गया है कि शेयर बाजार में अस्सी प्रतिशत की बढ़ोतरी देखी गई है, यानी कि भारत के शेयर बाजार का जो है वह आकार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। भारत की शेयरों और सोने में निवेश जो है एक दशमलव आठ, तो ये एक दशमलव आठ ट्रिलियन डॉलर जो है वह शेयर में निवेश हुआ है। और यहां पर देखेंगे टू पॉइंट सेवन ट्रिलियन डॉलर जो है वह गोल्ड में इन्वेस्टमेंट किया गया है। इस लेवल तक ये पहुंच गया है और ये अपने आप में बहुत अच्छा आंकड़ा बताया जा रहा है। तो इस लिहाज से इन सब चीजों को ये इसने शामिल किया है। उसके बाद जो और कुछ किया है, ट्रैवल टूरिज्म को देखा गया है, ज्वेलरी को देखा गया है, online food delivery company, health care और प्रीमियम ब्रांड के मुनाफा को भी इसमें शामिल किया गया। देखा गया है कि ये सब चीजें जो है लगातार मुनाफे का एक तरह से कह सकते हैं इंडस्ट्री होता जा रहा है, तो इसको भी आधार बनाया है। यह रिपोर्ट कह रहा है कि पिछले तीन वर्षों में भारत में वित्तीय और भौतिक संपत्तियों में वृद्धि हुई है। वित्तीय और भौतिक संपत्ति, भौतिक संपत्ति कहने का तात्पर्य क्या हो गया, जैसे आपने कार खरीद लिया, आपने घर ले लिया, तो ये सब क्या हो गया, भौतिक संपत्ति हो गया। और वित्तीय संपत्ति कहने का मतलब है शेयर मार्केट में आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, आपने सरकार की प्रतिभूति खरीद ली, तो ये सब जो हो जाएगा आपकी वित्तीय संपत्ति में आ जाएगा। इससे देश में लोगों को रोजगार अधिक मिलने की संभावना होगी, यानी कि ये सब चीजें जो बेहतर हो रहा है, तो यह रिपोर्ट कहती है कि आफ्टर ऑल इसका प्रभाव यह पड़ेगा कि भारत के जो लोग हैं वहां पर जो बेरोजगारी की समस्या है वह लगातार तेजी से करेगा और वहां के लोगों के लिए रोजगार की संभावना वह बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो निश्चित तौर पर भारत के लिए तो एक अच्छी खबर है, जितना भी रिसर्च किया गया उसके आधार पर हमें खुश होने की जरूरत है। लेकिन यह रिपोर्ट जो है कुछ चुनौतियों की बात भी करता है। जाहिर सी बात है, आपने अभी तक जो आंकड़ा लिया है उन आंकड़ों का विश्लेषण करते हुए आप निष्कर्ष तक पहुंचे और रिपोर्ट प्रकाशित किए हैं। लेकिन जाहिर सी बात है, अब कहा गया है कि तीन साल बाद यानी कि दो हज़ार सत्ताईस का अगर बताया गया है तो आप समझिए हम दो हज़ार चौबीस में हैं, तो अभी जो हालात हैं उन हालातों के आधार पे कहा गया कि ऐसी ही स्थिति रहती है तो सत्ताईस तक ये माहौल हो जाएगा। लेकिन क्या पता इस तीन साल में बहुत ज्यादा बदलाव आ जाए। देखिए कोरोना में कितना नुकसान हो गया अर्थव्यवस्था का, तो इसीलिए कुछ चुनौतियों की बात भी की गई है। चुनौतियां क्या है कि देखिए आय की असमानता की बात की गई है। भारत में लगातार यह कहा जाता रहा है, भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए कहा जाता रहा है कि भारत में आय की असमानता काफी देखा गया है। अगर वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 की अगर मैं आपको बात करूं तो उसके आधार पर एक रिपोर्ट दिया गया था 2021 भारत के संदर्भ में वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022, और इसने भारत के लिए 2021 का एक रिपोर्ट जारी किया था। 2021 के रिपोर्ट के आधार पर आय की असमानता बताते हुए इसने कहा कि भारत में एक प्रतिशत अमीर लोग जो हैं, यहां लिख देता हूं, आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं, एक प्रतिशत अमीर लोग जो हैं, इसमें यह मतलब बताया गया है कि कितने लोगों के पास कितनी संपत्ति है और ये संपत्ति किसका है, राष्ट्रीय आय का। तो एक प्रतिशत अमीर व्यक्ति के पास 22% जो है संपत्ति है और यह 22% संपत्ति क्या है, यह राष्ट्रीय आय का। इसको आप शॉर्ट फॉर्म में यहां पर नोट कर लीजिए, ये राष्ट्रीय आय का हो गया। इसके बाद भी एक आंकड़ा दिया गया और आंकड़े के आधार पर ये एक प्रतिशत अमीर आदमी को छोड़ दीजिए, उसके बाद बाकी जो दस प्रतिशत अमीर हो जाएंगे उनका भी आंकड़ा दिया गया है। अब समझ पाए ना कि शुरुआती एक प्रतिशत अलग है, इनके पास ये बाईस प्रतिशत संपत्ति है राष्ट्रीय आय का। उसके बाद फिर कहा गया कि ये जो दस प्रतिशत अमीर आदमी है इनके पास जो है संतावन प्रतिशत जो है संपत्ति है और यह भी राष्ट्रीय आय का है। और शेष लोगों के पास यानी कि ग्यारह प्रतिशत लोगों के पास आप देख लीजिए तो तकरीबन यहां देखेंगे आप कि अस्सी प्रतिशत राष्ट्रीय आय की संपत्तियां हो गई और केवल ग्यारह परसेंट लोग यहां पर हैं। तो आप समझ सकते हैं बाकी जो यहां पर लोग बचते हैं नवासी परसेंट लोग, उसके पास केवल बीस प्रतिशत संपत्ति है। तो आप सोच सकते हैं कि ये राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय आय के आधार पर आप यहां पर आय की असमानता कितनी अधिक देखने को मिल रही है, आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं। तो यह एक चुनौती भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए हमेशा ही रहा है कि कोई अमीर आदमी है तो बहुत ज्यादा अमीर आदमी है और कोई गरीब है तो वह उसके पास खाने तक के पैसे नहीं है। तो यह समस्या भारतीय अर्थव्यवस्था की एक समस्या बनी हुई है। दूसरी बात, बुनियादी सुविधाओं तक पहुंच की बात की गई है। बुनियादी सुविधाओं पहुंच की बात की गई है, इसका कहने का तात्पर्य क्या हुआ, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर, तो सड़क हो गया, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की बात की जाएगी, ठीक है, यहाँ पे हॉस्पिटल की बात की जाएगी, स्कूल की बात किया जाएगा, लोगों लोगों के घरों की बात की जाएगी, पक्के घरों की, घरों की जब भी बात करेंगे तो पक्के घरों की बात करेंगे। यानी कि जो जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर तक लोगों की पहुंच होनी चाहिए, क्योंकि इनके वजह से ही लोगों की जो लाइफ है, उसकी जीवन की जो गुणवत्ता है वह बढ़ पाएगा। तो यह रिपोर्ट कहता है कि भारत में बुनियादी सुविधाओं तक पहुंच जो है वह लगातार कम देखा गया है। अगर आप दिल्ली, दिल्ली में अगर आप रहते हैं तो दिल्ली शहर की स्थिति देखेंगे तो एक तरफ बड़ी-बड़ी मंजिलें आपको बनी हुई नजर आ जाएगी, दूसरे तरफ उस बिल्डिंग से थोड़े ही दूर उस सोसाइटी से बाहर जाएंगे तो आपको झुग्गी बस्ती दिखेगा, स्लम एरिया दिख जाएगा और वहां पर आपको काफ़ी गरीबी दिखने को मिल जाएगा, काफ़ी अव्यवस्था देखने को मिल जाएगा। तो यही जो है असमानता और बुनियादी सुविधाओं तक सबकी जो पहुंच नहीं है, यह भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक समस्या का कारण बना हुआ है। चलिए, विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को प्राप्त करना भी भारत के लिए एक चुनौती बनेगा अगर ये सब चीजें नहीं हुई। अब विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, भारत ऐसा चाह रहा है कि वह विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाए और यह कहा जा रहा है कि हम दो हज़ार सत्ताईस तक जो है विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएंगे। अब पहले नंबर पर कौन है? पहले नंबर पर यूएसए है, ठीक है, दूसरे नंबर पे चाइना है, ऐसे ही तीसरे नंबर पे यहां पर जाएगा जापान का स्थान आ जाएगा, चौथे पे जर्मनी आएगा और पांचवें नंबर पर भारत आ जाता है। भारत जो है ब्रिटेन को पीछे छोड़ा है, ठीक है। अब यहां अगर आप देखेंगे ट्रिलियन डॉलर economy का, तो यूएसए का तकरीबन 26 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर का इसका पूरा आर्थिक स्थिति है। और ये चाइना का अगर आप देखेंगे तो तकरीबन उन्नीस दशमलव थ्री बीस के आसपास आप कह सकते हैं। और यहां अगर आप देखेंगे जापान का जो तीसरे नंबर पे है, जापान के बाद जर्मनी का नंबर आता है, ठीक है, और उसके बाद इंडिया का। तो यहां पर जापान तकरीबन चार और ये भी तकरीबन चार के आसपास ही है, है ना, यानी कि एक जो है वह 4.4 है ये और एक जो है 4.3 है, तो मान के चलते हैं कि आप साढ़े चार, चार के आसपास है। और भारत की अर्थव्यवस्था का अगर आकार देखेंगे तो यह जो है पांचवें स्थान पे है और 3.7 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ है। तो अब देखिए यहां पर हमारा जो अगर विस्तार देखेंगे, वृद्धि देखेंगे जीडीपी के आधार पर, तो आप पाएंगे कि इसका जो वृद्धि है इन तीनों का, इन, इन दोनों का अगर आप देखेंगे तो तकरीबन जो है वह एक प्रतिशत जीडीपी दर से ये बढ़ रहा है, ठीक है। यहीं पे अगर चाइना का देखेंगे तो वही तीन के आसपास और यूएस का भी दो के आसपास है। लेकिन भारत की स्थिति देखेंगे तो छह से सात, साढ़े सात प्रतिशत के आधार पर बढ़ोतरी देखा जा रहा है जीडीपी में। तो इस आधार पर देखिए तो कहा जा रहा है कि अगले तीन साल में भारत ये जर्मनी और जापान को पीछे छोड़ते हुए तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था जीडीपी के आधार पर बन जाएगा, जो कि हमें दिख भी रहा है कि बहुत कम का फासला बचा है। तो यह यही कही जा रही है कि अगर आपको तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बनना है तो आपके यहाँ जो आय की असमानता है उसको कम करना पड़ेगा और बुनियादी संरचना जो है उस तक सभी नागरिकों की पहुंच जो है सुलभ बनानी पड़ेगी। देश की बड़ी आबादी गरीबी रेखा के नीचे है। अब जानते हैं एक गरीबी रेखा तय किया गया है, गरीबी रेखा के नीचे कहा गया है कि बहुत बड़ी आबादी इस देश की है। अब यहाँ पर गरीबी रेखा रिपोर्ट को देख लेते हैं। यूएन के द्वारा एक रिपोर्ट जारी किया जाता है जिसका नाम दिया गया है गरीबी रेखा रिपोर्ट। इस आधार पर आ, कुछ आंकड़े बताए गए हैं और इन आंकड़ों का विश्लेषण करने के लिए हम तुलना करेंगे। हम 2005-6 की सबसे पहले आंकड़े देखते हैं, दो तीन वर्ष का हम तुलना कर लेते हैं, जैसे कि 2005-6 का, और यही आंकड़ा जो है 2019 से 21 की बात करेगा, ठीक है। ये सब चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, ये अलग से बता रहा हूं मैं, इस रिपोर्ट में से शामिल नहीं किया गया है। गरीबी रेखा की बात की गई है तो मैं जरा आपको विस्तार से ये बता देता हूं कि गरीबी रेखा में भारत की क्या स्थिति है, ताकि आप चीजों को आसानी से और ज्यादा समझ पाएंगे। देखिए 2005-6 में जो ये रिपोर्ट कहता है, यूएन की गरीबी रेखा रिपोर्ट, इसने कहा कि अगर देखें तो 55% भारत की जो जनसंख्या है वह गरीबी रेखा के नीचे थी। यहां की कितनी परसेंट? 55%।
जो जनसंख्या है वह गरीबी रेखा के नीचे हो गई। पचपन प्रतिशत उस समय की जनसंख्या के आधार पर देखेंगे तो तकरीबन यह हो जाएगा आपको पैंसठ करोड़ के आसपास, चौंसठ दशमलव समथिंग आएगा, मान के चलते हैं कि ये पैंसठ करोड़ के आसपास ये जनसंख्या आ जाएगा, ठीक है। 2001 के जनगणना के आधार पर कह रहा हूं, ठीक है। और वहां पर अब 2019 और 21 के आधार देखेंगे तो 2011 का सेंसस इसमें आ जाएगा। इस आधार पर कहा गया कि अब भारत में केवल 16% लोग ही गरीबी रेखा के नीचे हैं। अब 16% लोग को अगर आप जनसंख्या में कन्वर्ट कर लें और 2011 का सेंसस अगर आप यूज करें तो आप पाएंगे कि तकरीबन 23 करोड़ लोग जो हैं इस देश में, भारत में भी फिलहाल, वह गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने के लिए विवश हैं। तो यहां पर यही बात की गई है कि बड़ी आबादी जो है गरीबी रेखा के नीचे है। देखिए हालात अच्छा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद भी इस दे-, देश में 23 करोड़ लोग यदि गरीबी रेखा के नीचे हैं तो निश्चित तौर पर आप कह रहे हैं कि मैं तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहा हूं, तो आपके लिए चिंता का कारण तो है ही। अब देखिए यहां पर देश की जो कुल जनसंख्या है, हालांकि अभी 2021 का सेंसस नहीं हुआ है, ठीक है, अभी हाल ही में लोकसभा में गृह मंत्री ने कहा है अमित शाह जी कि 2024 का आम इलेक्शन जो होगा उसके बाद सेंसस कराया जाएगा, 2021 का जो होना था। तो इसके आधार पे लगभग हम मान के चलते हैं कि देश की जनसंख्या जो है अभी 140 करोड़ के आसपास है। अब यहां पर समझ लीजिए इतनी बड़ी जनसंख्या में 10% से भी कम लोग इनकम टैक्स दे रहे हैं। अब यहां पर दो बातें हैं, एक तो है जो 10% से कम लोग इनकम टैक्स दे रहे हैं, तो एक बात तो ये हो जा सकता है कि कर की चोरी हो रही है, यानी कि लोग जो है ईमानदारी पूर्वक टैक्स नहीं चुका पा रहे हैं। दूसरी बात यह हो सकता है कि लोगों की जो है आमदनी ही इतनी नहीं है कि वो टैक्स स्लैब में आ पाए कि उतना टैक्स वो चुकाने लायक हो जाए, यानी कि उनकी जो, अ, वेतन है, सैलरी है, वह कम है। तो यह दोनों ही बातें हो सकता है। यदि पहली स्थिति यह है कर की चोरी हो रही है, तो जाहिर सी बात है क्या करना पड़ेगा, प्रशासनिक स्तर पर जो भी नियम कानून है उसको दुरुस्त करना पड़ेगा और यहां पर कर की चोरी को कम करना पड़ेगा, यह रोकना पड़ेगा। और दूसरी स्थिति यदि होता है कि लोगों का सैलरी ही कम है, तो जाहिर सी बात है कुछ ऐसे नीति निर्माण करने पड़ेंगे कि लोगों की आमदनी बढ़ सके और लोग जो है टैक्स चुकाने के लायक बन सके, क्योंकि उसी के पैसे से इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह डेवलप होगा। और मैंने शुरुआत में ही कहा था कि ये रिपोर्ट कहता है कि बुनियादी अवसंरचना जो है वहां तक लोगों की पहुंच नहीं है, इसीलिए समस्या हो सकता है। तो यह मामला समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से भारतीय अर्थव्यवस्था पर पूरी तरह से हम एक नजर डालते हैं। इस रिपोर्ट की बातें यहीं तक थी, लेकिन इस रिपोर्ट से कुछ चीजें बाहर निकल के आता है। जैसा कि हमने कहा कि हमने गरीबी रेखा की बात की, आय की असमानता की बात की, तो ये सभी चीजें हम समझने के लिए अर्थव्यवस्था पर पूरी तरह से एक नजर डालते हैं। यहां पर अगर मैं आपको राजकोषीय घाटा से शुरुआत करता हूं और राजकोषीय घाटा को जीडीपी के प्रतिशत के रूप में देखते हैं। देखिए साल दर साल देख लीजिए, राजकोषीय मतलब क्या हुआ, राजा का कोष, यानी कि जो सरकार के पास खजाना होता है वह खजाना जिससे सरकार कामकाज चलाती है, उसमें घाटा लग गया, यानी कि नुकसान हो रहा है, प्रॉफिट में नहीं है। अब यहाँ पर 2019-20 का स्थिति देखेंगे तो यह 4.7% पर आपको दिखेगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे 20-21 में तो 9.2, ये जीडीपी का प्रतिशत है, ध्यान रखना है। 21-22 में 6.7 और 22-23 में, ये जो 22-23 है यह बजट का अनुमानित आंकड़ा है, ये 6.4%। ये जो पूरा मैं आपको बता रहा हूं भारतीय अर्थव्यवस्था का एक नजर, ये आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 का जो आया था उसके आधार पर, तो पूरी तरह से ये ऑथेंटिक है, इसको मान के चलिए। उसके बाद अगर आप मुद्रास्फीति के देखेंगे, इन्फ्लेशन की बात करें और इन्फ्लेशन औसत प्रतिशत में देखें तो इसमें देखिए मुद्रास्फीति में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक और थोक मूल्य सूचकांक, ये आपने पढ़ा होगा economy पढ़ते हुए, ठीक है। तो इसमें दोनों में ही वृद्धि देखी जा रही है। अगर 2019-20 में आप देखेंगे और 2019-20 की बात मैं थोक मूल्य सूचकांक की बात करूं तो 1.7 था, ठीक है, औसत प्रतिशत अगर मैं आपको दिखाऊं तो, और यह मामला बढ़ते हुए 2022-23 में, जो कि अप्रैल दिसंबर 2022 की आंकड़ा लेते हैं, तो यह मामला 11.5% तक औसत के एवरेज के रूप में पहुंच जाता है। तो यहां इन्फ्लेशन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यदि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की बात करें तो वह आपको 2019-20 में 4.8% देखेगा और यह बढ़ते हुए 2022-23, यह भी आंकड़ा जो है अप्रैल दिसंबर के देख लीजिए आप, उसमें रखा गया 2022 में यह 6.8% तक। तो यहां पर इन्फ्लेशन थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। देखिए महंगाई यदि बहुत तेजी से बढ़ जाए अर्थव्यवस्था में तो निश्चित तौर पर यह नुकसानदायक है, लेकिन अर्थव्यवस्था में थोड़ी सी इन्फ्लेशन होना चाहिए क्योंकि ये अर्थव्यवस्था के सेहत के लिए अच्छा ही होता है। आपने economy पढ़ते हुए पढ़ा होगा। विदेशी मुद्रा भंडार की बात करते हैं। देखिए भारत के फॉरेक्स के बारे में कहा जा रहा है कि भारत का फॉरेक्स जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, ठीक है। हालांकि पिछले कुछ दिनों थोड़ी सी कमी देखी गई है, फिर भी ओवरऑल देखें तो स्थिति अभी उसी लिहाज से अच्छा है। अब भारत का फॉरेक्स खर्च कहाँ होता है? भारत जो है अपनी ऊर्जा जरूरत का 80% जो है वह क्या करता है, आयात करता है पेट्रोलियम पदार्थ का। तो हमें जो फॉरेक्स रखना पड़ता है वह इसी चीज के लिए ज्यादातर खर्च हो जाता है। तो अगर हम पेट्रोलियम पदार्थ का विकल्प ढूंढ लें तो यहाँ पर हमारा फॉरेक्स जो है वह समृद्ध दिखेगा, यानी कि उसकी सेहत जो है वह अच्छा हो जाएगा। यहाँ पर बिलियन डॉलर में देखते हैं, मार्च के अंत तक की स्थिति लेके चलता हूं और यहाँ पर देखिए 2019-20 का आंकड़ा कर रहा है कि 478 बिलियन डॉलर था और 2022-23 का आंकड़ा देखेंगे जो कि दिसंबर अंत तक 2022 रखा गया है, तो यह पांच बिलियन डॉलर तक पहुंचा है। इसके बाद आप जीडीपी वृद्धि दर की बात करेंगे तो जीडीपी वृद्धि दर आपको यहां पर 19।
बीस में तीन दशमलव सात प्रतिशत नजर आएगा और बीस इक्कीस में माइनस छह दशमलव छह। अभी जरा ठहर के यहां पर सोचना है। आप कहेंगे जीडीपी वृद्धि दर ऐसे ऋणात्मक हो गया और ये इतना कम कैसे है? क्योंकि यह काल जो था वह कोरोना का काल था, ठीक है। कोविड महामारी के वजह से पूरी अर्थव्यवस्था जो है वह चरमरा गई थी, जितने भी आर्थिक गतिविधियां था वह बंद हो गया था, लॉकडाउन हो गया था। इस वजह से यहां पर जीडीपी वृद्धि दर पर प्रभाव पड़ता है, तो इसको अलग से स्टडी कीजिए। उसके बाद जो है आप देखेंगे बी इक्कीस बाईस में, वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में आपको एक दशमलव सेवन परसेंट पर आपको दिखेगा जीडीपी वृद्धि दर। उसके बाद तेईस चौबीस फाइनल देखते हैं तो यह आपको छह से सिक्स पॉइंट एट तक बताया गया है। यह जो है यह आप मान के चलिए यह अनुमानित आंकड़ा है, ठीक है। उसके आधार पर अब हम चलते हैं तीनों सेक्टर को देख लेते हैं। भारत की जब अर्थव्यवस्था को देखते हैं तो तीन सेक्टर जैसे होते हैं, एक प्राथमिक हो गया, द्वितीयक हो गया, तृतीयक हो गया। प्राथमिक में क्या क्या आ जाएगा? कृषि आएगा। द्वितीय में क्या आ जाएगा? जो मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है। और तृतीय श्रेणी में क्या रखा जाएगा? सर्विस सेक्टर को। तो यहाँ पर कृषि और उससे संबंधित गतिविधियों पर एक नजर डालते हैं। जब कोरोना काल की समस्या बनी हुई थी उस वक्त हमारी अर्थव्यवस्था को, जीडीपी को जिसने एक सेक्टर ने आधार दिया था वह कृषि क्षेत्र था, क्योंकि सर्विस और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर तो पूरी तरह से बंद हो गया था उस समय। अब यहाँ पर देखिए, ये अगर मूलभूत कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि हम निकालते हैं अगर कृषि संबंधित गतिविधियां का, तो 2019-20 अगर देखेंगे वित्तीय वर्ष का तो 5.5 आता है और 22-23 में यह 3.5 तक का इसमें वृद्धि देखा गया है। अगर सेवा क्षेत्र की अगर बात करेंगे आप तो यहां पर 19-20 में 6.3, यहां देखिए 20-21 में माइनस सेवन पॉइंट एट गया है, वही 20-21 कोविड के टाइम की बात किया गया है, और यहां पर फिर से वृद्धि देखी गई है 22-23 में 9.1 तक मामला पहुंचा, तो अच्छा है। अब यहां पर एक सेक्टर जो है ना वह औद्योगिक वृद्धि दर की बात की गई है, यानी कि जो भारत के लिहाज से कहा जाता है, भारतीय अर्थव्यवस्था के लिहाज से, कि हमने क्या किया, जो प्राथमिक क्षेत्र है, कृषि वाला क्षेत्र है, इससे सीधा जंप लगा के हम सर्विस सेक्टर पे पहुंच गए। हमने अपने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे बहुत अच्छा काम नहीं किया। तो यहां पर अब चाइना हमसे कैसे आगे निकल गया? क्योंकि चाइना अपने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे बहुत अच्छा काम किया था। 80-90 के दशक से ही वहां पर जो है इंडस्ट्री लगना शुरू हो गया और चाइना में एमएसएमई का काफी विस्तार हो गया, ठीक है। तो इस वजह से वहां की अर्थव्यवस्था बेहतर होती गई। आ, आजकल हमारे यहाँ भी आप जानते हैं एमएसएमई सेक्टर पर जोर दिया जा रहा है। तो औद्योगिक वृद्धि दर की अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए 18, 19 और 20 21 का आंकड़ा कोविड में मान लेते हैं, इसीलिए यहाँ पर आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 2021 और 22 यह जो है आपको औद्योगिक क्षेत्र 10.3 पर काफी वृद्धि देखा गया, लेकिन उम्मीद के हिसाब से 22-23 में जो कि अभी पहला अग्रिम अनुमान लिया गया था, यह आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के आधार पर यहां पर 4.1 पर ही आपको दिखेगा। तो ये आंकड़ा जो गिरता हुआ नजर आया है, ये चिंता का विषय है। तो अगर अर्थव्यवस्था को मजबूत करना है तो यहाँ कृषि सेक्टर पर काम करना पड़ेगा। कृषि क्षेत्र में काम करने के लिए क्या करना पड़ेगा?
तकनीक का इस्तेमाल करना पड़ेगा, उन्नत बीज वगैरह का इस्तेमाल करना पड़ेगा, सिंचाई का उचित प्रबंध करना पड़ेगा, मजदूरों की उपलब्धता होनी चाहिए इस पर, ठीक है, और कृषि क्षेत्र में जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है उसको कम करना पड़ेगा। यदि ये सब चीजें करते हैं, बाजार तक किसान जो उत्पादन करते हैं उसका जो उत्पादन है, फसल है, वह बाजार तक पहुंचा देते हैं सही से, उसका सही मूल्य मिल जाता है, साथ ही कृषि जो उपज होता है उसका भंडारण सही से हो जाता है, तो कृषि क्षेत्र बेहतर हो सकता है। कुछ यहाँ पॉइंट्स है, आपने पढ़ा होगा economy पढ़ते हुए। सर्विस सेक्टर के लिए लगातार सरकार बहुत बेहतर काम कर रही है और हमारे यहाँ सर्विस सेक्टर बेहतर है भी, उसकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे और बेहतर करने की आवश्यकता है। और मुख्य रूप से जहां पर बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है वह है यहां पर औद्योगिक क्षेत्र में। औद्योगिक क्षेत्र में जो स्टार्टअप्स हो रहे हैं आजकल, और यहाँ पर और ज़्यादा स्टार्टअप्स की ज़रूरत है और खास करके एमएसएमई सेक्टर को बेहतर करने की ज़रूरत है, यहाँ पर निवेश करने की ज़रूरत है। सरकार को चाहिए कि इसको फंड ज़्यादा से ज़्यादा दे, तभी ये जो है अर्थव्यवस्था को आगे लेकर के जा पाएगा। तो ये पूरा एक आंकड़ा देख लिए। चलिए अब इसके आधार पर अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को प्राप्त करने के उपाय क्या क्या है, चुनौतियों पे हमने बात कर लिया, उपाय क्या क्या हो सकता है। सबसे पहले मैंने आपको शुरुआत में ही कहा था किसी देश की अर्थव्यवस्था कितनी मजबूत होती है और किस रफ्तार से आगे चलती है, यह इस बात पर भी तय करता है कि वहां राजनीतिक स्थिरता कितनी है। मान लीजिए कहीं पर राजनीतिक अस्थिरता हो, सरकारें लगातार गिर रही हो, बन रही हो, तो क्या होगा, पॉलिसी मेकिंग में कमियां हो जाएगी, सही से नीति निर्माण नहीं हो पाएगा। जब आप मान लीजिए आईएएस ऑफिसर बनेंगे और economy के सेक्टर में चले जाएंगे काम करने, और सरकारें लगातार, एक सरकार चली गई, दूसरी सरकार चली आ गई, तो आपको खुद भी नहीं पता होगा कि किसके आधार पर आपको काम करना है, ठीक है, तो वो क्लियरिटी नहीं रहता है। इसीलिए राजनीतिक स्थिरता का होना बेहद जरूरत है। और भारत की जो वर्तमान राजनीतिक स्थिति दिख रही है, तो यह कहा जा रहा है कि भारतीय राजनीति को देखते हुए कि राजनीतिक स्थिरता भारत में लंबे समय से है और आगे भी बना रहेगा, ठीक है। अब देश की वर्किंग एज कैटेगरी जो है उसकी संख्या लगातार बढ़ रही है, और यह संख्या बढ़ना अच्छा है या बुरा है? ये अच्छा ही है, लेकिन यहां पर एक बात ध्यान देना होगा, ये जो ह्यूमन रिसोर्सेज है इसको ह्यूमन कैपिटल बनाना होगा, मानव पूंजी में कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। मानव पूंजी आपने economy में पढ़ा होगा, आप मानव पूंजी से क्या समझते हैं ये कमेंट बॉक्स में मुझे लिख करके बताइए, ये आज आपका असाइनमेंट रह गया, ठीक है। देखिए ऐसा इंसान होना चाहिए ना कि जिसमें स्किल हो, जो बेहतर काम करना चाहे, अगर वह उसमें स्किल है तो वह रोजगार खुद ही ढूंढ लेगा, ठीक है। तो इसकी बातें की गई है। अब यहाँ पर आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के आधार पर कुछ बातें हम और कर लेते हैं उपाय के संदर्भ में। उद्योग के संबंध में कहा गया है economy सर्वे 2022-23 में कि यह निरंतर रिकवरी करता हुआ नजर आ रहा है। अच्छा, निरंतर रिकवरी जैसा शब्द क्यों लिखा आर्थिक सर्वेक्षण ने? क्योंकि इससे पहले जो है कोविड की स्थिति बनी हुई है, ठीक है। तो यहां पर वैसे लिख देता कि लगातार वृद्धि हो रहा है, लेकिन रिकवरी शब्द जरूरत था। कोविड के वजह से काफी नुकसान में चीजें चली गई थी। विनिर्माण क्षमता में वृद्धि की बात की गई है और यहां पर पीएलआई योजना के संदर्भ में कुछ बातें कहा गया है। इसमें कहा गया है कि 3 लाख रोजगार का सृजन इससे होगा, 100 से अधिक एमएस एमई लाभार्थी होंगे। मैंने पहले भी कहा था कि अगर अर्थव्यवस्था को, खास करके विनिर्माण क्षेत्र को, उद्योग क्षेत्र को बेहतर करना है तो एमएसएमई सेक्टर को फंडिंग देना होगा, इसे बेहतर करना होगा। वित्त वर्ष 22 में सैंतालीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का निवेश भी हुआ है। मेक इन इंडिया बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है और मेक इन इंडिया 2.0 24 उप क्षेत्रों को कवर करता है। Ease of doing business, ease of doing business में भारत की जो रैंकिंग है वैश्विक स्तर पर वो लगातार बेहतर भी हुआ है। इसके तहत जो है सात हजार चार सौ छियानवे सुधारों का क्रियान्वयन किया गया है, उनतालीस हजार अनुपालन कम किए गए हैं, पैंतीस सौ से अधिक प्रावधानों को अपराध की श्रेणी से बाहर किया गया है। क्योंकि बहुत ज्यादा कानूनी जटिलता अगर होगा तो अर्थव्यवस्था में लोग निवेश करना नहीं चाहेंगे उस देश में। इसीलिए इंस्पेक्टर राज आप जानते हैं उसको खत्म किया गया। बहुत सारे ऐसे नीति निर्माण है ब्रिटिश काल के जमाने के जिसको लगातार सरकार खत्म कर रही है। सिंगल विंडो सिस्टम लाया जा रहा है ताकि यहाँ पर कागजी प्रक्रिया वगैरह जो है वह आसानी से किया जा सके। अब सर्विस सेक्टर की बात करते हैं, हमने उद्योग सेक्टर को देख लिया। सर्विस सेक्टर में कहा गया है क्षमता के स्रोत पर बात की गई है। देखिए वित्त वर्ष 23 में सेवा क्षेत्र में वृद्धि की बात की गई है। जुलाई 2022 से पीएमआई सेवाओं में महत्वपूर्ण विस्तार देखा गया है। उसके बाद जुलाई 22 से सेवा क्षेत्र में क्रेडिट ग्रोथ में 16% से अधिक वृद्धि देखी गई है और यह अपने आप में बहुत अच्छी वृद्धि है। वित्तीय सेवाओं को परिवर्तित करने के लिए 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयों की घोषणा की गई है। अब यहां पर समझिए, 75 डिजिटल बैंकिंग इकाई के होने से इसकी जो घोषणा की गई ये क्यों किया गया? क्योंकि इसका एक काम है, भारत सरकार ये चाहती है कि वित्तीय समावेशन बढ़े। आपने शब्द सुना है वित्तीय समावेशन, ये भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि वित्तीय समावेशन से आप क्या समझते हैं। वित्तीय समावेशन कहने का तात्पर्य है कि जो बैंकिंग सेवा है ना वो हर व्यक्ति तक पहुंच जाए, हर व्यक्ति का बैंक अकाउंट हो। अब सरकार मान लीजिए फंड देना चाह रही है किसी किसान को, किसान सम्मान निधि का पैसा सरकार 2000 रुपया भेजना चाह रही है, तो उसके पास बैंक अकाउंट होना चाहिए, नहीं तो बिचौलिए उसके पैसे को खा जाएंगे। आधार कार्ड से वो बैंक अकाउंट लिंक होगा, मोबाइल के माध्यम से देख लेंगे। तो आपने पढ़ा होगा जैम, है ना, जैम इसी चीज के लिए था, ये जनधन था, आधार था और मोबाइल था। इसके माध्यम से क्या होगा, पारदर्शिता बना रहेगा, भ्रष्टाचार जो है वह कम हो जाएगा और सरकार की जवाबदेहिता भी बढ़ जाएगी, इसीलिए लाया गया था। तो वित्तीय समावेशन के लिए जरूरी है। 2027 तक भारतीय ई वाणिज्यिक व्यापार का लगभग दो तिहाई हिस्सा फैशन, किराना और सामान्य वस्तुओं का हो जाएगा। फैशन, किराना, सामान्य वस्तुओं का अगर कहा जा रहा है दो तिहाई हिस्सा, तो इसको सही से जोड़ के देखिए, क्योंकि मैंने कहा कि भारत जो है युवाओं का देश है, युवाओं का देश है तो फैशन तो युवा करेंगे ना, है ना। तो यहाँ पर फैशन सेक्टर बढ़ेगा, किराना और जो सामान्य वस्तुएं हैं उसमें वृद्धि देखी जाएगी, यह बातें कहा गया है। अब चलिए बाहरी क्षेत्र की बात करते हैं। बाहरी क्षेत्र कहने का क्या मतलब है, इस पर देख लीजिए। ये निर्यात की बात की गई है, एक्सपोर्ट की बात किया गया है, ठीक है। बाहरी क्षेत्र सतर्क और आशावादी, दो शब्द लिखे गए हैं और ये आर्थिक सर्वेक्षण 2022 देखिए जब भी आप इकोनॉमिक सर्वे को पढ़ें ना तो बहुत ध्यान से उसके शब्द पे गौर कीजिए। मेंस के आंसर राइटिंग में इकोनॉमिक सर्वे से बेहतर कुछ नहीं होता है, इसलिए कम से कम तीन साल का अगर इकोनॉमिक सर्वे पढ़ लिया, आप मेंस लिखने जा रहे हैं, तीन साल का इकोनॉमिक सर्वे पढ़ के जाइए तो आप देखेंगे कि आपका economy और economy ही नहीं, इसके अलावा कई विषय वस्तु जो है यहाँ से आपका आंसर राइटिंग बहुत समृद्ध हो जाएगा, बहुत अच्छा लिख पाएंगे। तो आज ये टॉपिक थोड़ा सा लंबा हो सकता है ये वीडियो, लेकिन ये टॉपिक बहुत अच्छा है आपके लिहाज से, इसलिए बहुत ध्यान से इसको समझ लीजिए और नोट्स तैयार कीजिए। बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट आपके लिए लेकर के आया हूं। बाहरी क्षेत्र यानी कि निर्यात की बात करेंगे तो कहा गया सतर्क है और आशावादी है। देखिए दो शब्द इस्तेमाल किया है हमारे नीति निर्माता निर्माताओं ने, कहा कि सतर्क है, हम जो है नजर बनाए रखे हुए हैं अपने निर्यात पे, सतर्क है, हाँ, किसी तरह से हमें नुकसान ना हो जाए यह भी हम देख रहे हैं, और आशावादी हैं, हमें उम्मीद है कि और बेहतर हो सकता है। अप्रैल दिसंबर 2022 के लिए व्यापार निर्यात 332.8 बिलियन डॉलर रहा, जो कि अप्रैल दिसंबर 2021 की तुलना में 16% अधिक रहा। तो देखिए ये ये 16% अधिक रहा, तो हम चाहेंगे ना कि ये जो है निरंतरता बना रहे या इसमें और वृद्धि हो जाए। भारत दुनिया में सेवा क्षेत्र के लिए सातवां सबसे बड़ा निर्यातक है। निर्यातक कहने का तात्पर्य क्या हुआ कि हम अपने सामान को बाहर भेज रहे हैं। हमारे यहाँ जो गेहूं हो गया, गेहूं सरप्लस हो गया, उपज ज्यादा हो गया, मतलब जो देश के लोग थे वो खा पी लिए आराम से, आप मोटा मोटी भाषा में समझिए, वो खा पी लिए, भंडारण करने के हमने रख लिया है कि भविष्य में भुखमरी की समस्या ना हो जाए, खाद्यान्न संकट ना हो जाए, लेकिन फिर भी हमारे पास सरप्लस है तो अब हम निर्यात कर देंगे, हम दूसरे देश को बेचेंगे जहां जरूरत है और वहां से हम पैसा कमाएंगे, ठीक है। 2022 में पूरी दुनिया में अन्य देशों में सबसे अधिक धनराशि भारत में भेजी गई। अब ये भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बहुत अच्छी बात है। ये ऐसा क्यों हो रहा है? इसका कारण है कि भारतीय डायस्पोरा दुनिया भर में सबसे अधिक बढ़ता जा रहा है। मामला समझ में आ गया? तो बिटवीन द लाइन स्टडी करने का यही तात्पर्य हुआ। economy सर्वे में इतनी बातें लिखी है तो भारतीय डायस्पोरा अलग से लिखने नहीं वाली है, आपको समझना है। आप जो पढ़ते रहते हैं इतने सारे मैगजीन आर्टिकल पढ़ते रहते हैं करंट अफेयर्स की चीज़ें, तो उस सब में आपको ज्ञान बढ़ जाएगा खुद ही। भौतिक और डिजिटल अवसंरचना के साथ विकास क्षमता में वृद्धि, दो तीन बातें की गई है। कहा गया है भौतिक, डिजिटल अवसंरचना, दोनों ही बातें इंफ्रास्ट्रक्चर के लेवल पर दो बातें आजकल के लिए बहुत जरूरी है, एक है भौतिक और एक है डिजिटल। भौतिक कहने का तात्पर्य हो गया जैसे सड़क हो गया, बिजली हो गया, है ना, हॉस्पिटल हो गए, लोगों के पास जो है पक्के मकान हो, ठीक है, ये सब चीजें जो हो गया वह भौतिक अवसंरचना के तहत आ जाएगा। और डिजिटल अवसंरचना के तहत ऑप्टिकल फाइबर देखते हैं आप लगाया जा रहा है, यानी कि लोगों के पास जो है इंटरनेट की सुविधा हो, है ना, लोगों के पास इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा हो, तो डिजिटल दुनिया आजकल के लिए बहुत जरूरी है। डिजिटल असाक्षरता भी ना रहे, इसकी भी कोशिश की जानी चाहिए। तो इसके विकास की क्षमता में वृद्धि हो रही है। अब देखिए कुछ बातें कही गई है। वस्तुओं और लोगों की निर्बाध आवाजाही के लिए पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान तैयार किया गया। ये इंपॉर्टेंट है, पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान किसके लिए? वस्तुओं और लोगों, दोनों ही बातें की गई है, क्योंकि कच्चे पदार्थ एक जगह दूसरे जगह जाएंगे या फिर जो पदार्थ बन गया है मटेरियल वह दूसरे जगह जाएगा प्रोडक्ट इस्तेमाल होने के लिए, और लोग भी निश्चित तौर पे आवाजाही करेंगे। भारत के लोगों को तो वैसे भी यात्रा करने में बहुत मजा आता है, यहाँ से वहाँ चलते रहते हैं, पूरा एक ट्रेन भरा हुआ रहता है। तो वस्तुओं और लोगों के निर्बाध आवाजाही हो, किसी तरह की समस्या ना हो, इसके लिए पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान ये काम करना है, निर्बाध आवाजाही करना है, तो ये मास्टर प्लान तैयार किया गया है। ठीक है, अब ये मास्टर प्लान क्या है? पीएम गति शक्ति योजना लाई गई और उसके तहत एक मास्टर प्लान तैयार किया गया। इस मास्टर प्लान के तहत क्या किया गया, नोट कर लीजिए अगर आपको नोट करना है। विभिन्न मंत्रालयों को एक साथ लाया गया, विभिन्न मंत्रालय, इसके अलावा राज्य की जो सरकारें हैं उनसे भी बातें की गई, और इनके जो आधारभूत, यहां मैं इंफ्रास्ट्रक्चर लिख देता हूं, आप समझ जाएंगे, इनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर में वृद्धि करने की बातें की गई, बुनियादी ढांचा इनका बेहतर करना है विभिन्न मंत्रालय का। अब विभिन्न मंत्रालय एक साथ आ जाएंगे तो ये भी ज्यादा अच्छा होगा कामकाज के लिहाज से। राज्य सरकारों से भी कॉन्ट्रैक्ट किया गया, और भाई काम क्या करना है, तो आपकी बुनियादी ढांचा को मुझे बेहतर करना है। तो कैसे बुनियादी ढांचा बेहतर होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बेहतर होगा, तो कहा कि चलिए हम कुछ चीजें बताते हैं, कुछ प्रोग्राम है हमारे पास। आपने भारत माला का नाम सुना होगा, तो भारत माला के थ्रू हो जाएगा। भारतमाला के बाद आपने सागरमाला का नाम सुना है। अब भारतमाला जो है और सागरमाला, सागरमाला सब, मतलब शब्द समझ में आ गया कि ये समुद्री व्यापार को लेकर के होगा। उसके बाद अंतर्देशीय जलमार्ग की भी बात की गई है, ठीक ना, गंगा नदी में चलाएंगे, यमुना में चलाएंगे जहाज, ये सब चीजें सुना होगा आपने। अब देखिए ये अब चीजें समझ में आ गया। वस्तुओं और लोगों की निर्बाध आवाजाही, वस्तुओं और लोगों की निर्बाध आवाजाही के लिए भारतमाला, सागरमाला, अंतर्देशीय जलमार्ग, ये सब किया गया। इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना मतलब हुआ किनका किनका इंफ्रास्ट्रक्चर, राज्य सरकार और विभिन्न मंत्रालय, सबको साथ लाइए और फिर ये काम कर लीजिए। मामला समझ में आ गया। तो economy सर्वे में दो लाइन लिखा हुआ है, आपको पूरा ऐसे लिख देना है। यही होता है लगातार जब economy सर्वे आप पढ़ते रहेंगे और बहुत सारे आर्टिकल पढ़ेंगे आप, मैगजीन पढ़ने के आदी हो जाएंगे, आपको पढ़े बिना रहा नहीं जाएगा, बेचैनी हो जाएगा, तो आप इन सब चीज़ों को आराम से एक्सप्लेन कर ले जाएंगे। अब देखिए 9 लाख करोड़ रुपए की निवेश क्षमता के साथ राष्ट्रीय मौद्रीकरण पाइपलाइन डाला गया। ठीक है, राष्ट्रीय मौद्रीकरण पाइपलाइन के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं, वैसे आप economy सर्वे पढ़ेंगे, अलग से भी आप सर्च कीजिएगा, मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं। देखिए हुआ क्या, इसको मैं रफ कर देता हूं, ठीक है।
क्योंकि देखिए economy सर्वे जैसे ही आप पलट के देखते हैं ना तो उसमें इतनी सारी चीजें होती है कि छोड़ के भाग नहीं सकते, इसलिए थोड़ा धैर्य से देख ही लीजिए। यहां पर कहा था मैं, राष्ट्रीय मौद्रीकरण पाइपलाइन की बात की गई 9 लाख करोड़ रुपए की निवेश क्षमता के साथ। इतना निवेश क्षमता हो गया, कितना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, 9 लाख करोड़ रुपया और राष्ट्रीय मौद्रीकरण पाइपलाइन। अब हुआ क्या कि वित्त वर्ष 2022 की बात करता हूं मैं आपको, ठीक है, financial ईयर 2022 में इसकी शुरुआत की गई थी और इसके तहत कहा गया कि वित्त वर्ष 2025 तक, ये 24 हो गया, हम 25 तक को लेकर चलते हैं, यह कहा गया कि 2025 तक। अब सरकार जो है इस 4 साल में कुछ काम करने वाली है। सरकार क्या काम करने वाली है, तो सरकार जो है वह विनिवेश करने वाली है। अब समझिए यहां पर विनिवेश, विनिवेश की बात की गई। विनिवेश करने का क्या तात्पर्य है कि सरकार जो है अपनी कुछ चीजों को बेचेगी, अपना कुछ शेयर बेच देगी, सीधा सीधा समझ लीजिए। तो रणनीतिक रूप से विनिवेश करेगी, यानी कि अंधाधुंध नहीं करना है। इसके लिए आप एक टर्म लगा सकते हैं, रणनीतिक विनिवेश नीति तैयार करेगी सरकार। और इस विनिवेश नीति के तहत दो बातें की गई। दो बातें क्या की गई, सरकार जो है, जो सरकारी कंपनियां नवरत्न वगैरह आप जानते हैं, पीएसयूज वगैरह, यह कुछ क्षेत्र तक सीमित रखेगी खुद को, इसके पास कुछ क्षेत्र रहेगा, और बाकी जो क्षेत्र है, शेष क्षेत्र जो है, उसमें क्या करेगी सरकार, निजी कंपनी को स्वागत करेगी, प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट करेगी कि आप भी आइए, अकेले मैं ये सब काम कितना करूं, आप भी कीजिए। भाई सरकार जो है वो निगरानी करने के लिए है, तो अंपायर जो खेलने भी लग जाएगा, क्रिकेटर भी बन जाएगा, तो समस्या हो जाएगी ना। तो सरकार अपनी जो काम है उसको सीमित कर रही है विनिवेश करके कि मैं निगरानी करूंगा, मेरा भी शेयर रहेगा कुछ हद तक, पॉलिसी मेकिंग का मेरा काम रहेगा, कुछ क्षेत्र मैं रखूंगा, कुछ क्षेत्र आप रखिए। आपने पीपीपी मॉडल पढ़ा होगा ना, पीपीपी मॉडल क्या होता है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, उसमें बता देता हूं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होता है, ठीक है। लेकिन आप इसके विषय में क्या जानते हैं विस्तार से थोड़ा कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए economy की अगर आप Current अफेयर्स कर रहे हैं उसमें भी आप economy सर्वे पलट लिया आपने तो फिर तो बहुत लंबी क्लास जाने वाली है, आपको बहुत ध्यान से चीजें समझना पड़ेगा, छोड़ के भाग नहीं सकते। वैश्विक स्तर पर भारतीय लॉजिस्टिक क्षेत्र को प्रतिस्पर्धी बनाने के लिए राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति तैयार की गई है। देखिए राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति ये नहीं बताऊंगा, पीपी मैंने बता दिया, मैंने ये दो तीन बता दिया आपको, राष्ट्रीय मौद्रीकरण पाइपलाइन भी बताया। ये जरा मुझे बताइए तो राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति के विषय में आप क्या जानते हैं, बहुत ईजी है, बता देंगे। पिछले आठ वर्षों में प्रमुख पत्तनों की क्षमता बढ़ाकर दोगुनी हुई। पत्तनों मतलब पोर्ट जो होता है, बंदरगाह की बात की गई है ना, जैसे कि गुजरात में है, जैसे कि मुंबई में है, कोची में है, विशाखापत्तनम में है, तो ये जो पोर्ट हैं, और पिछले आठ वर्षों में बढ़िया बढ़िया पोर्ट, बढ़िया करने का तात्पर्य है जिसकी क्षमता अच्छी रही है तो उसको और वृद्धि किया गया है और उसकी क्षमता दोगुनी कर दी गई है। डिजिटल वाणिज्य के लिए ओपन नेटवर्क तैयार किया गया है। इसके अलावा डिजिटल वाणिज्य के लिए ओपन नेटवर्क की तैयारी की बात की जा रही है। तो ये सब बातें जो है वह आर्थिक सर्वेक्षण 2022 में दर्ज की गई है। भारत सरकार इन सेक्टर पे काम करे तो मैंने पहले चुनौती बताया था और चुनौती के बाद ये उपाय है। अगर इन सब चीज़ों पे सरकार काम करे तो निश्चित तौर पर आने वाले समय में भारत तीन साल में बहुत बेहतर कर सकता है। भारत जो है तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है जीडीपी के आधार पर, जर्मनी और जापान को पीछे करते हुए तीसरे नंबर पे आ जाएगा। तो चलिए इस टॉपिक पर एक संभावित प्रश्न है और प्रश्न जो है वह प्रीलिम्स के स्तर का है, ठीक है। प्रश्न देखिए, अच्छा प्रश्न का जवाब मैं नहीं दूंगा, आप लोग को देना है, इसी लेक्चर से संबंधित है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Goldman Sachs Group भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के अंतर्गत एक संस्था है। ध्यान से मैंने इस संस्था के बारे में आपको बताया था, तो ध्यान रखना है। Goldman Sachs Group ने द राइज ऑफ एफ्लुएंट इंडिया नाम से रिपोर्ट जारी की, इसकी भी चर्चा हमने की है। तो ये दोनों स्टेटमेंट को आपको सही से देखना है, कौन सही है कौन गलत है, उसके आधार पर ये कौन सही पूछा है। तो चार विकल्प दिए गए हैं, चार विकल्प में से कोई एक ही सही होगा, लेकिन जो भी विकल्प सही हो कमेंट बॉक्स में उसका जवाब दीजिए। आपको क्या लगता है ये जो Goldman Sachs की रिपोर्ट आई है तो तीन साल में क्या लगता है आप भी अमीर बनने वाले हैं, या भारतीय अर्थव्यवस्था में इसको लेकर के क्या चुनौतियां और भी विद्यमान हैं? बहुत सारी चुनौतियों पर मैंने चर्चा किया है, समाधान क्या और हो सकते हैं, क्या उपाय हो सकते हैं आपके लिहाज से, आप जरूर बताइए। बीच में पूरे लेक्चर में मैंने आपको ये जो economy सर्वे में हमने चर्चा किया दो हज़ार बाईस तेईस के कुछ पार्ट का, उसमें कुछ असाइनमेंट देते रहा हूं मैं, है ना। तो आप जैसे मैंने वित्तीय समावेशन पूछा, पीपीपी मॉडल पूछा, तो इसके ये सब चीज़ें जो है, लॉजिस्टिक नीति पूछा, ये सब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपके इसके विषय में कितना अधिक जानते हैं, ठीक है। और मैं देखता हूं कि आप में से अधिकांशतः लोग जो है काफी परिपक्व जवाब देते हैं, अच्छी बात है, इससे हमें भी पता चलता है कि आपका जो अध्ययन अध्यापन है वह बेहतर दशा और दिशा में है। तो इतना ही के साथ इस लेक्चर को यहीं समाप्त करते हैं। किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.